जय हिंद, नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आइए हम लोग आ चुके हैं हड़प्पा सभ्यता यानी कि ट्वेल्थ का हिस्ट्री चल रहा है ना। आप पहला चैप्टर हमारा है हड़प्पा सभ्यता और इसका पार्ट 9, और आज यह हमारा होगा लास्ट पार्ट। ठीक है, क्या होगा? लास्ट पार्ट होगा। और इसके बाद आपके लिए हम लेकर आएंगे पार्ट 10, जिसमें आपका रहेगा ऑब्जेक्टिव। क्या रहेगा? ऑब्जेक्टिव रहेगा। तो आइए आज का सब्जेक्टिव का लास्ट क्लास को देख लेते हैं। <clears throat> चलिए क्लास को शुरू करते हैं। चलिए देखिए ध्यान से, क्वेश्चन नंबर 16 है, थोड़ा लॉन्ग क्वेश्चन है, थोड़ा ध्यान देखिएगा। सवाल है कि मोहनजोदड़ो की कुछ विशेषताओं का वर्णन कीजिए। तो आंसर आपका है कि मोहनजोदड़ो की नियत स्थल जो है ना, जो स्थित है या फिर स्थल बोल सकते हैं, स्थल सिंधी भाषा में है जो कि पाकिस्तान में भी पड़ता है, का व्यापक खुदाइयों के आधार पर इस सभ्यता की प्रमुख विशेषताओं को निम्नलिखित माध्यमों से दर्शाया जा सकता है। तो पहला माध्यम देखिए, एक सुनियोजित शहरी केंद्र है, यानी कि मोहनजोदड़ो में शहर का नियोजन किस प्रकार से किया गया था, बहुत ही अच्छा था। देखिए ध्यान से, इसका डेफिनेशन है कि मोहनजोदड़ो एक विशाल, आ, एक विशाल शहर था। ठीक है, याद रखिएगा, मोहनजोदड़ो एक विशाल शहर था जो 125 हेक्टेयर क्षेत्र में फैला हुआ था। यह शहर यहाँ पे होगा, यह, यह शहर दो भागों में विभाजित था। शहर के पश्चिम में एक दुर्ग था जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, एक किला था, ठीक है ना, तथा पूरब, पूरब में नीचे एक नगर बसा हुआ था। किला की बनावट जो था वह कच्ची ईंटों के ऊंचे चबूतरों पर बनाई गई थी। इसमें बड़े-बड़े नगर थे जो संभवतः प्रशासनिक या धार्मिक केंद्र के रूप में कार्य करते थे। अगला कि किला के चारों ओर जो आपका किला बनाया गया था, उस किला के चारों ओर ईंटों की दीवार थी जो किला को निचले शहर से अलग करती थी, पृथक करती थी। पृथक मतलब वह अलग। किला में शासन एवं शासक वर्ग से जुड़े जुड़े लोग रहते थे, यानी किला में जो था ना, उस किला में शासक वर्ग या शासक वर्ग से जुड़े लोग सब रहते थे। कैसे कैसे लोग रहते थे? किला में शासक वर्ग लोग रहते थे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। इसका पॉइंट टू है, देखिए ध्यान से, देखिए पॉइंट दूसरा है कि मोहनजोदड़ो क्या है, गृह स्थापत्य, मतलब मोहनजोदड़ो में घर का स्थापना कैसा किया गया था। ठीक है, मोहनजोदड़ो के निचले शहर से आवासीय के नमूने प्राप्त हुआ है। निवास <clears throat> निवास स्थान छोटे एवं बड़े दोनों प्रकार के होते थे। यानी कि मोहनजोदड़ो में जो घर बनाया गया था निवास स्थान वह छोटा बड़ा दोनों था। कुछ आ, कुछ पर सिर्फ एक ही कमरे वाले होते थे तथा कुछ में बारह कोठरियाँ एवं विशाल आँगन होते थे। यानी कुछ घर एक कोठरी के होते थे, कुछ घर के अंदर में बारह कोठरियाँ होती थी और आँगन में बड़ा सा कुआँ हुआ करता था। अक्सर सभी मकानों में रसोई घर हुआ करता था, स्नानागार मतलब स्नान करने के लिए, उसके बाद शौचालय भी हुआ करता था और कुएँ भी हुआ करते थे। सभी बड़े मकानों का नक्शा करीब एक समान ही था। मकान के दो मंजिले तथा तीन मंजिले भी होते थे। मकान दो मंजिला तीन मंजिला भी हुआ करता था हड़प्पा सभ्यता में। दरवाजे व खिड़कियाँ प्रायः सड़क की ओर नहीं खुलती थी। बड़े घरों में सामने के दरवाजे के चारों ओर एक कमरा अर्थात गोला बना दिया जाता था। हमें बोला हो गया ना, गोला होगा, ठीक है ना, गोला बना दिया जाता था। सामने से जो है ना एक गोला गोला बना दिया जाता था ताकि सामने के मुख्य द्वार से घर के अंदर कोई झांक न सके। बड़े घरों में फर्श प्रायः जो था वह पक्के होते थे, दरवाजे काठ की चौखट वाले होते थे तथा उन पर रंग रोमन भी किया जाता था। यानी कि दरवाजा जो था उस पर रंग भी किया जाता था, पेंट वगैरह किया जाता था। सोचिए यह सब ना हड़प्पा सभ्यता में पहले से विकसित था। चलिए अगला इसका तीसरा विशेषता है सड़कें तथा नालियां। तो हड़प्पा सभ्यता की जो सड़क और नाली था ना बहुत ही अच्छा था। सड़क ऐसा था कि मानिए कि आ, कि इस प्रकार से सड़क का नियोजन किया गया था, इस प्रकार सड़क बनाया गया था, इस प्रकार से बनाया गया था सड़क, ताकि हवा के झोंकों से सड़क ना खुद ब खुद क्या होता था, साफ हो जाता था। चलिए इसका है कि मोहनजोदड़ो की सड़कें की चौड़ाई तेरह पॉइंट पाँच फुट से लेकर तैंतीस फुट तक थी। सड़कों का निर्माण इस प्रकार किया जाता था कि स्वयं हवा के ही हवा से ही उसकी उनकी सफाई होती थी। गलियां प्रायः, यहाँ पर गालियां हो गया है जी, ठीक है ना, बच्चा सब टाइप किया है ना, थोड़ा मिस्टेक हो गया। देखिए गलियां जो नाली गली हुआ करता था, गलियां प्रायः नौ फुट से लेकर बारह फुट तक चौड़ी होती थी। जल निकास प्रणाली भी बड़े ही बड़े ही सुनियोजित ढंग से बनाई गई थी। यानी कि इतना अच्छा से जल प्रणाली बनाया गया था हड़प्पा सभ्यता में कि जैसे मान लिया कोई घर है, ठीक है ना, कोई घर है, घर से जो छोटा छोटा नाला है वह शहर के बड़े नाले के साथ में जोड़ दिया जाता था और यह नाला जो है ना शिला या फिर पत्थर से ऊपर से ढक दिया जाता था और इससे कूड़ा कचरा निकालने के लिए जो है ना बीच में जगह छोड़ा जाता था, ठीक है ना, पार्ट इस तरह बनाया जाता था ताकि नाला भरने के बाद उस नाला को खाली भी किया जा सके। चलिए अगला है चौथा पॉइंट, दुर्ग यानी कि सार्वजनिक भवन। दुर्ग क्या था? एक प्रकार से किला था, एक मतलब भवन था जो कि सार्वजनिक था। मतलब मोहनजोदड़ो में कुछ सार्वजनिक भवन थे जिनका प्रयोग विशेष कार्य के लिए किया जाता था। यह भवन ईंटों के बने होते थे जो ऊंचे चबूतरे पर बनाए गए थे। यह था क्या भवन का विशेषता था। फिर अगला है विशाल स्नानागार। सबसे बड़ा विशेषता यह विशाल स्नानागार ही है मोहनजोदड़ो का, हड़प्पा सभ्यता का। मोहनजोदड़ो का सर्वाधिक अहम सार्वजनिक भवन स्नानागार है जिसका जलाशय दुर्ग के टीले में है। उत्तम कोटि की पक्की ईंटों से बना स्नानागार स्थापत्य व स्थापत्य का सुंदर मिसाल है। यानी इतना अच्छा से स्नानागार को बनाया गया था जो काफी सुंदर देखने में अच्छा लग रहा था। वहां जाकर आदमी सब स्नान करते थे। Doctor R K Mukherjee, doctor R K Mukherjee के शब्दों में विशाल स्नानागार का निर्माण सिंधु सभ्यता के लोगों की अभियांत्रिकी अभियांत्रिकी प्रतिभा का परिचारक है। जलाशय 12 मीटर लंबा, 7 मीटर चौड़ा और लगभग 3 मीटर गहरा है। इसके दोनों किनारों पर अर्थात उत्तरी और पश्चिमी भाग में तल तक सीढ़ियां बनी हुई थी। मतलब पानी के अंदर तक जो है ना तल तक सीढ़ी बनाया गया था, जहां तक कि नदी है वहां तक जो है ना सीढ़ी बनाया गया था ईंट का। स्नानागार का फर्श पक्की ईंटों का बना है। उसके तीन और कमरे बने हुए थे। इसमें से एक में आ, क्या था, एक में यहाँ पे भरा हो जाएगा, भरा हुआ था जिससे कि जलाशय में पानी आता था। यहाँ पे भरा हुआ पानी होगा, ठीक है ना, जिसमें कि एक में भरा हुआ क्या था, पानी था, जलाशय था, यहाँ पे मरा हो गया था, भरा हो जाएगा, ठीक है ना। जलाशय का <clears throat> पानी निकलने के लिए एक ढलाव नाली था, मतलब पानी निकलने के लिए एक ढलाव नाली हुआ करता था ताकि पानी ढल के नीचे चला जाए।
चलिए क्वेश्चन छः, देखिए थोड़ा बच्चा सब क्वेश्चन टाइप क्या है ना, ऐसे तो लिखे तो हम ही है बट जो है ना स्टूडेंट सब टाइप किया है, थोड़ा मिस्टेक कर दिया, ठीक है ना। चलिए विशाल अन्नागार है, मतलब अन्न रखने वाला, अन्न, अन्न का मतलब क्या हो गया, अनाज, ठीक है। मोहनजोदड़ो के किला के टीले में एक और विशाल अन्नागार था, माल गोदाम भी मिला था। इसके ईंटों से बने सिर्फ निचले भाग ही भाग ही बाकी है, बाकी ऊपरी भाग में जो संभवतः लकड़ी लकड़ी के बनाए गए थे, बहुत पहले ही विनिष्ट हो गए थे। मतलब ऊपर जो लकड़ी था ना वह नष्ट हो गया था। इसमें ईंटों ईंटों से बने 27 खंड थे, मतलब 27 कोठरियां था, जिससे कि प्रकाश के लिए प्रकाश के लिए तिरछे रोश आ, क्या है रोशनदान बने हुए थे। मतलब कहने मतलब जो घर था ना, घर में ना मतलब सत्ताईस कोठरियां बना हुआ था ऊपर से, ताकि सूर्य का प्रकाश जो है ना इस इस रोशनी से घर में प्रवेश करे। वही है कि तिरछे रूप में रोशनदान बनाए गए थे। चलिए अगला सतवां पॉइंट है विशाल भवन। मोहनजोदड़ो के किला क्षेत्र में विशाल स्नानागार की एक तरफ एक लंबा भवन था, जिसका कि लंबाई 230 गुना अठहत्तर फुट लगभग था। यह मिला था यह मिला था आपका प्रमाण के रूप में। इतिहासकारों के आ, मत अनुसार, मतलब मन के अनुसार, यह भवन किसी बड़े उच्च अधिकारी का निवास स्थान रहा होगा। इसमें 33 वर्ग फुट का खुला आंगन है, जिस पर तीन बरामदे खुलते हैं। ये सभी जो है ना आपको विशाल स्नानागार मिल जाएगा मोहनजोदड़ो देखने के लिए, ठीक है ना। ये सब इस प्रकार मोहनजोदड़ो की सभ्यता अपनी समकालीन सभ्यताओं में एक अनोखा सभ्यता थी, एक अनोखी सभ्यता थी। यानी कि मोहनजोदड़ो की जो सभ्यता है ना बहुत ही अच्छी थी। चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर अगला हमारा सत्रह क्वेश्चन नंबर है। और क्वेश्चन थोड़ा ध्यान से देखिए सभी लोग कि हड़प्पा संस्कृति की कला का 100 शब्दों में वर्णन करना है। तो इसका आंसर है, ठीक है, आंसर है कि हड़प्पा लोगों की शिल्प और तकनीकी अत्यंत विकसित थी और इस क्षेत्र में उनकी निम्नलिखित उपलब्धियां थी। नंबर एक है कि हड़प्पा के लोग कांस्य निर्माण और, और प्रयोग से कांस्य निर्माण और प्रयोग से अच्छी तरह से परिचित थे। तांबे टीन मिलाकर कांसा बनाए जाते थे। हड़प्पाई स्थलों में जो कांस्य के औजार हथियार मिले हैं उनमें टीन की मात्रा बहुत ही कम है। वस्तुतः टीन उन्हें मुश्किल से मिलता था। कांसे से प्रतिमाओं के साथ कुल्हाड़ी, आड़ी, छुरा आदि बनाते थे। यानी हड़प्पा सभ्यता के लोग धातु से भी परिचित थे। दूसरा पॉइंट है, देखिए ध्यान से कि हड़प्पा के लोग कला से भी परिचित थे। वे कपड़े बनाते थे, सूत काटने के लिए काटने के लिए वह तकली का प्रयोग भी करते थे। बुनकर सूती और ऊनी कपड़ा पहनते थे। सूती कपड़ा, सूती हो गया आ, आ, सूती कपड़ा हो गया, ये सभी को बुनकर वह पहनता था। सूती हो गया, ऊनी हो गया। चलिए तीसरा पॉइंट है, देखिए ध्यान से, हड़प्पा के लोग अच्छी कारीगरी भी जानते थे। आ, उनकी कला विशाल इमारतों में देखने को मिलती है। अगला है, ये नाव बनाने का काम भी करते थे। यानी हड़प्पा सभ्यता के लोगों को लगभग हर चीज के बारे में पता था, परिचित था। ये स्वर्ण कार्य भी करते थे, यानी कि ये सोना चांदी आदि रत्नों का वह आभूषण बनाते थे। चलिए अगला क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह है कि हड़प्पाई मोहरों का धार्मिक महत्व एक सौ शब्दों में लिखिए। तो यह सब क्वेश्चन आपका एनसीईआरटी का है, एग्जाम में बहुत ही चांस है आने का। चलिए देखिए ध्यान से, हड़प्पाई मोहरें धार्मिक प्रथाओं को जानने में महत्वपूर्ण है। हड़प्पाई, ठीक है, हड़प्पा में पक्की मिट्टी की मूर्ति भारी संख्या में मिली है। ऐसा प्रतीत होता है कि ये मूर्तियां मातृदेवी की मूर्तियां हैं, क्योंकि एक स्त्री एक स्त्री मूर्ति के पेट से मतलब गर्भ से निकलता हुआ पौधा दिखाया गया है। यह मूर्ति मातृ, यह मूर्ति जो है ना देवी की, यह मूर्ति देवी की प्रतीक मानी जाती है। बोलते हैं शिलों पर धर्म से संबंधित अनेक आकृतियां मिली हैं पत्थर पर। एक शिल पर एक पुरुष देवता अंकित है जिसके तीन सिंह है और उसके आसपास अनेक पशु अंकित हैं। इसकी पहचान पशुपति या भगवान शिव से होती है। शिलों पर पशुओं के अंकन से ज्ञात होता है कि लोग पशु की भी पूजा करते थे, यानी लोग पशु पूजा भी करते थे हड़प्पा सभ्यता के लोग। यानी हड़प्पा के सभ्यता के लोग हर तरह का पूजा करते थे, नाग पूजा करते थे, वृक्ष पूजा करते थे, ठीक है ना, पशु पूजा करते थे, लिंग पूजा करते थे, यानी कि लगभग चीजों से परिचित थे। चलिए आगे बढ़ते हैं। आ, तो चलिए यहाँ से हमारा एक क्वेश्चन खत्म हो गया, आप तो है नहीं। अब जो है ना आपका जो है ना पार्ट 9 तक तो हो गया, पार्ट उम्मीद है कि 10 आ जाएगा, ठीक है। अगर पार्ट आपका 10 लाया जाएगा, 9 खत्म हो गया, ठीक है, 10 लाया जाएगा, उसमें आपका रहेगा ऑब्जेक्टिव, ठीक है। चलिए आज के लिए बस इतना ही। ऑल the best को, thank you, best of luck.